हैं हमारी चैनल बीएसी एजुकेशन लेक्चर्स में तो यहां पर हम पढ़ रहे हैं बीएसी सेकेंड एर फिजिक सेकंड पेपर है अपना तो यह वाला कॉशन आप लोग देख सकते हो 20 में कई वर कई उनिवर्सिटीज में पूछा गया है तो सबसे पहले कॉशन को पढ़ से कॉशन क्या कह रहा हैं ठीक है कॉशन अपना एक समान चुमिके छेतर में सुतंदरता पूर्वक लटकी धारावाई कुंडली पर लगने वाले बल आगून का सुत्रिस्थापित कीजिए तथा किस दिसा में यह बल आगून अधिकतम एवं नियूनतम होगा ठीक है अत्वा दूसरी प्रकार का कॉशन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है एक समान चुमिक के छेत्र में सुतंदरता पूर्वक लटके आयताकार धारा लूप पर बल आगून की गढ़ना कीजिए तो बल आगून क्या कहलाता है यह इस वीडियो में देखेंगे ठीक है क्योंकि जिसार कि आप लोग को पता है हर यूनिट से कॉशन आती है तो आप लोग के लिए हर यूनिट बहुत अच्छे से करनी है ठीक है तो सबसे पहले यह वाली तो आप लोग 11 12 में भी कर चुके हो ठीक है ठीक है तो सबसे पहले तो ABCD एक धारा लूप ले लिया यह अपना ABCD धारा लूप है जिसमें धारा प्रवाहत हो रही है और जिसे चुम के चेतर में लटकाया गया है ठीक है जो यह A B C D है यह अपना धारा लूप है जिसे चुम के छेतर B में लटकाया गया है तथा जब इसमें धारा प्रवाहित की जाती है तब आप लोग देख सकते हैं A B वा C D जो है वो चुम के छेतर B के लंबवत है भोजा देखो A B और यह C D इसके लंबवत है चुम के छेतर और यह जो चुम के छेतर ना यह B है ठीक है यह लंबवत है तथा A B वा C D की जो लंबाई है यह अपनी A B और C D है इसकी लंबाई L दोनों की बरावर है RJ ठीक है क्योंकि आयताकार है ठीक है तो यह अपना यह तो ab c d l बरावर होगा और तथा a d बी वा b&b है इसकी लंब लंबाई ठीक है यह चोंडाई होगी यह लंबाई होगी आयताकार ठीक है आप लोग इसका चेतरेफल कैसे इसको a से denimote करोगे तो इसका जो आयत का चेतर फल होगा लंबाई गोड़े चोड़ाई तो लंबाई के अपनी B है तद चोड़ाई है जो वो L है ठीक है ठीक है इसका वर्डन आप लोके लिए समझ में आगे क्या करोगे A, B, C, D, A का आयता का लूप है जिसे चुम के चेतर B में लटकाया गया है तद जो आयता का लूप है इसकी जो A, B वा C, D भुझा है उनकी लंबाई L है तद वो चुम के चेतर के लंबाद है इसलिए इन पर बल्योग में कारे करता है तद जो A, B, C, D में जो यह धारा प्रवाहत हो रही है यह चुम के चेतर के शमानतर है इसलिए इन पर बल्योग कारे नहीं करता है ठीके इतना लिख दोगे आप लोग इसमें अब सेकंड जो डाइग्राम में इसमें थीटा कॉन लग रहा है तो इसलिए इस पर थीटा कॉन लगता है थीटा कॉन जो लगेगा उसमें आप लोग एव वन वा एव तो के बल्योग में आगोन की गढ़ना करों इसलिए हमने यह डाइग्राम बनाया हुआ है जिसमें जो थीटा है बenne बन लाइग्राम है आप लोग एक बार राखिएगा समकॉन थीटा लगता है इसके सामने की जो भूझा होती है वो अपने ल्म्ब कहलाती है ठीक है आप लोग इसको आगे समझा देगे जब आप लोग के लिए इसकी लंबवत भुजा की जानकारी होगी ठीक है इसका वर्णन आप लोग ये लिख दोगी जो हमने अभी अभी सब कुछ बोल के बताया है ठीक है तो ये वही लिखा दियेगा चितर में ABCD आयता का लूप है ABCD को चुमके चितर भी में लटकाया गय है जब ABCD में धारा आय प्रवाइत करते हैं तब AB dan CD चुमके चित के लंबवत है अता इन पर बल कारे करता है लेकिन इसमें प्रवाइत की दिशा है वह तो चुमके चितर के शमानतर है अता इस पर बलकारे नहीं करता एंड जो लंबवे हमने बताई AB बरावर CD ब्रावर L है तो था AD ब्रावर DC ब्रावर B है इतना क्लियर है अब आगे चलते हैं एक चीज और आप लोग देख सकते हो बल ये F1 बल लग रहा है ये F2 बल लग रहा है दोनों ब्रावर और विप्रीत है ठीक है F1 है वो F2 के विप्रीत है इस डाइग्राम में आप लोग द पताना यहां पर तो उसकी थोड़ी सी definition भी देनी पड़ेगी ठीक है तो यह definition है आप लोग पढ़ो भुजा एबी वसीडी पल लगने वाले बल बरावर तह था विप्रीत बलों के कारण यानि इसमें एक बरावर और विप्रीत बलों लग रहे हैं F1 वा F2 उनके कारण कु बल्योगम आगुण हो गया तो आप लोग टाव की जो definition बल्योगम आगुण है ना उसे टाव से प्रदर्शित करते और इसका फॉर्मूला होता है इसी प्रकार की और वीडियोस देखने के लिए आप लोग चैनल की पेलिस्ट पर जाए फजिक्स की और वीडियोस ड़ली ह ठीक है तो यह इसका फॉर्मूला होता है बल्योगम दोनों बलों के बीच की दूरी चित्र बी जो है उसमें लूप की अक्ष यानि जो लूप है ABCD आयताकार उसका लक्ष जो है चुम्म की चित्र की दिशा में थीटा कोड बनाती है तब F1 वा F2 के बीच लगने वाला बल गोड़े दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी F into RQ अब देखो यहाँ पर यह वाला जो डायग्राम सेकंड वाला है F1 वा F2 यह दोनों विप्री तवल लग रहे ना इनकी बीच की दूरी क्या है अपनी RQ है ना लंबवत दूरी यह RQ इसलिए यहाँ पर RQ लिया हु हुआ है ठीक है अब आप लोग क्या करोगे RQ की मान के लिए आप लोग सेकंड वाला डायग्राम देखिए जो थीटा है वह बिंदू P पर बना हुआ है ना यह समकॉर्ट तरभुज में तो यहाँ पर P बिंदू पर थीटा कॉन बना दिया फिर QR तो P की जो लंबाई है वो क्या है अपनी बी दी हुई है इसलिए यहाँ पर P Q की लंबाई भी ले लिए हैठीक है इसमकॉर्ट तरभुज में साइन थीटा लगाते हैं साइन थीटा क्या होता है लंब बटे करन लंब बटे करन तो लंब क्या है अपना RQ ठीक है या फिर QR बोल सकते हो अपोन में करण क्या अपना PQ करण की लंबाई PQ B पता थी न ठीक है तो यहाँ पर B QR is equal to B sin theta अब यहाँ पर RQ की value पुट कर देते हैं लेकिन एक बल और जो F लग रहा है जो अपना कुंडली पर मतलब जो यह कुंडरी फस्टर डाइग्राम था बल क्या लग रहा है F is equal to चुमके छेतर I चुमके छेतर B कहलाता है और अपनी धारा है और अपना यह L है लंबाई ठीक है यह होता है एक बल तो यहाँ पर आप लोग जो समीकरण यहाँ पर दोनों की बीच में लग रहा है यानि जो विप्रीत और बडाबर बल लग रहे हैं वो इसलिए यहाँ पर दोनों बलों की लंबद बीच की दूरी ली हुई है तो अब समीकरण एक में F की वैल्यू पूट करते है और R Q की समीकरण एक से ठीक है इल बी इन्टू बी साइन थीटा अब दिखो हमने एक चीज़ और बताया था छेत्रफल छेत्रफल को A से यहाँ पर दर्शित किया है लंबाई गोड़े चौड़ाई ठीक है V इन्टू L तो यहाँ पर B की का मान निकालके यहाँ पर वैल्यू पूट करदेरिती है यारी चूकि अगर आप लोग यह ले रहा है तो पत्चांतर करके B की वैल्यू निकाल सकते हो न A अपॉन L यहाँ पर वैल्यू पूट करते हैं आई एल बी इंटू ए अपॉन एल और अपना यह साइन थीटा आ जाएगा ठीक है एल से एल कैंसेल हो जाएगा तो क्या जाएगा आई ए बी साइन थीटा यह हो गया आप लोग का बल्योग मां अभी अधिकतम और नियूंतम भी करना है ठीक है अब देखो अगर जो लूप ह है जो कुंडली है या पर आप लोग यदि लूप में एन फेर हैं तब एन यानि एक फेरा है दो फेरा है तीन फेरा है तो उतनी का मल्टिप्ला हो जाएगा अर्था टाव इस उकॉल टू एन आई ए बी साइन थीटा ठीक है यह हो गया आप लोग का बल्योग माघून का व ली ठीक है अब आधिक्त्म और नियूंत्म कभूगा अब थीटा की वैल्यू पुट करेंगे जीरो में कितना होता है 90 मेंा इस सब लेखना है आप एक कभूगा गर शाइन 100 रखेंगे जीता की ररखेंगे तो नियूंत्म हो जाएगा पूरा जीरो आजाएगा ठीक है तो अधिक्तम के लिए फस्ट आप लोग क्या करोगे अधिक्तम के लिए ठीटा इस उकल टो 90 रख दो रखने पर रखते हैं तो टाव इस उकल टो एन आई ए बी साइन 90 90 की वेली क्या होती वन होती तो एन आई ए बी ये हो जाएगा अधिक्तम ठीटा इस उकल टो जीरो लेंगे कम ठीक है नियून तम के लिए ठीटा इस उकल टो जीरो रखने पर ठीक है आप लोग देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाकर इंपोर्टेंट हो जितने भी कॉशन करवाते हैं एन आई ए भी इसकी वैल्यू जीरो तो यह पूरा जीरो हो जाएगा ठीक है नियून तम के लिए पूरा जीरो आजाएगा तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शीर जरू करेगा ठेंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसमें केवल हमने दो डाइग्राम बनाये ते ठीटा कॉंड लिया तब बताया ठीक है तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करेगा चैनल को ठेंक्यू